पिछले रात की हलकी बारिश के बार तो मेयांदम की एक जमक्ति सी सुबा थी मौमिन की चुटियां का भी आज से तमाम हो रहा था शादी के हफ्ता भर की चुटियां लीं थी जो आज हदम हो गई थी लहाजा आज से काम का दोबारा आगास था रीम, ए रीम मौमिन ने घड़ी देखते तरहीम का हलके से खंदा हिलाया हम उठोना यार निकलना है मुझे उसे जल्दी से पहुंच अपलों में डाले थे आती हूँ वो कहकर फिर से तक्ये में गुम हो गई मौमिन ने एक नजर उसे देखते घड़ी पे ध्यान दिया और वाट्रोप से कप्रे निकालते वाश्रूम में खुस गया लेट तो नहीं हो नुदरत ने असलीमा से कहका नाश्टा बाहर रामदे की मेज पर धूप में लगवा दिया वेंबा का आगास हुआ था वादी सवाद की सुभाएं इन दिनों खुब ठंडी हो गई थी दोग में बाहर बैठना अच्छा लगता था जी लेट नहीं हूँ और वैसे भी आज पहला दिन है अराम से चौँ तो फरक नहीं पड़ेगा मॉमिन ने कुर्सी खसी थी अब भू सो रहे हैं नहीं काफी देर हुई जाग गए चाई पी चुके मेरी तो सारी रात वकफे वकफे से आँख खुलती रही कि मॉमिन ने आफिस जाना है रुदत मुस्कुराते हुए बता रही थी मॉमिन उनकी मुहपत पर मुस्कुरा दिया लेकिन अंदर ही अंदर वेचैनी से महसूस की सलीमा ने पराठे लाकर सामने रखे तो मॉमिन ने उन्हें रोका जरा तरहीम भीबी को आवास दे दे अमा सोने देते मुदत ने टोका लेकिन मॉमिन को अच्छा नहीं लग रहा था सलीमा ने दो तीन बार रीम को आवास दी तो वो बातल नहोस्ता उठी गई मॉमिन ने उसे रात ही कहा था कि कल से वो भी चल्दी उठ जाया करे जी अमा आ रही हूँ उसने हर्गेस दिल ना चाहते हुए भी जबरदस्ती खुद को धकेला और जिस वक्त फ्रेश होकर बाहिर आई मॉमिन जाने के लिए गाड़ी की चाबी उठा चुका था एक हमोश नजर रीम पर डाली लेकिन वो मुँ बस वरते कुर्सी पर ढह चुकी थी तो अच्छा भी मॉमिन की चाने बिलकुल ना थी मुश्किल हुई ना उठने में लुदरत ने प्यार से पूचा तो उनके कंदे पर लुड़क गई हाँ तो और क्या मामी मॉमिन ने ही कहा कि सुबा जल्दी उठ जाना मैंने थूरी नो आफिस जाना है हाँ भाई क्या जरूरत है इस रद्दुत की दूरत हस्ते वे उसकी हां में हां मिला रही थी मॉमिन ने बड़ी मुश्किल से जब किया एक तो मुतरमा उठी लेट थी दूसरे अम्मी को ये भी बता दिया कि उसके मजबूर करने पर जागी है हद है यनी बेवकोफी की अम्मी उसके उठ जाने पर ही हैरत अमेज हुशी का शिकार दिखाई दे रही थी रीम बेगब ने वो हुशी भी खुल कर महसूस नहीं करने दी फाइदा वैसे भी मुझे कोई नहीं हुआ ऐसे जागने पर जाएं दुबारा अराम फर्माए उससे मुबाइल उठाया और पोर्च की तरफ बढ़ गया जाओ गेट के बाहर तक छोड़ा और रीम बुरा मान गया है रुद्रत ने तरहीम का गाल थप थपा कर होश्यार किया तो जुमाईयों पर बामुश्किल कावो बाते पोर्च में आ गई पिंक ड्रेस में खुले हलके गीले बालों के साथ उसाधा चेहरा लिये प्यारी तो बहुत लग रही थी लेकिन मुमिन इस वक्त उससे बेपरवा से आजिस था उससे जिमेदार बीमिया बसंद थी और तरहीम के बचकाना रवये को देखते हुए उससे हमेशन यही सोचा था कि शाधी के बाद वो खुद उस पर मेनत करेगा तब उसे यकीन था कि वो उसे बदलने में काम्याब हो जाएगा पर सिमेदार बनाने की ये पहली सुबा शाधी के हफ़ते बार बाद मौमिन को अपनी पहली नकामी नजर आई वाफसी कब है मौमिन वो खुले गेट के बाहर तक आ गई थी एक बजे क्यूं तब तक मैं क्या करूंगी सक्त बोरियत होगी मुझे वो कार के खुले शीशे पर जुकी तो अम्मी के साथ हाथ बटाओ आज लंच में दुमारे हाथ का बना कुछ खाना है मौमिन ने सिम्मेदारी के एसास को एक और चानी मोडने की कोशिश की लेकिन सामना रीम के भंदे हाथों से हुआ कोकिंग की फरमाईश वलती से भी मत करना मौमिन ये देखो मुझे पसीने चूटने लगे उसे मासूमियत से मौमिन का हाथ अपने माते पर टच किया और वो बिना तबसरा किये कार स्टार्ट करके आगे भढ़ा ले गया तो ये होती है शादी वो कार को ढ़लान से उतारते हुए एकदम संजीदा था साथ रोजा तजर्वे का नचोड कुछ ऐसा खुशकिन तो नहीं था जाने लोग साथ चन्मू के वादे कैसे कर लेते हैं तुमने फिर दोस्तों के साथ जाने का प्रोग्राम बना लिया शेहनास को अरहम की आनियों जानियों से सक्ट शिक वे थे जितना मुचाती थी के बाप के बाद अरहम हवेली के मामलात को संजीदी से ले इतना ही वो गेर संजीदा और गेर सिमेदार निकला था उसके नस्दीक माहर मामले को उसके बाप से भी ज़्यादा समझधारी से देख लिया करती है दोस्तों के साथ नहीं इस बार अकेले जा रहा हूँ अरहम मुस्कुराया तो हसी में शारत वो माईनी हेसी चुपी थी शेनास में अजहंबे से देखा अकेले? क्यूं? क्या इरादे हैं अरहम? जबके मैं तुम्हें मना कर चुकी हूँ आपको मेरी यक तरफा पसंदीदीगी पर एतरास थाना सोचा दो तरफा अंडरसेंडिंग बना कर दिखते हैं तब शायद आपका दिल बिखले वो हनूस मुस्कुरा रहा था शेनास के तमाग में वुस्से का उबाल आने लगा लेकिन फिर उसे लगा के पिछले कुछ दिनों से वो जिस कुट्टी को अकेले ही अकेले सुलजाने में कोशा है शायर उसके सुलजाने का वक्त आ गया है जहेन और दिल ने अचानक एक बड़ी छलांग लगाने का मुस्जिम अरादा किया और शेना से एक घहरी सांस छोड़ते उतको बोलने के लिए तैयार किया क्या तुम बावजूद मेरे इंकार के बाहसे थो मेरी कोशिश सिर्फ आपको काईल करने ही है आप जानती है वो भी इस मरतबा भरपूर संजीदा हुआ काईल तो मुझे नहीं कर सकते कि ये जगा मेरी मन पसंद बिल्कुल नहीं हाँ एक डील जरूर हो सकती है हमारे बीच डील मतलब अरहम पहली मरतबा चूंका अगर तुम मेरा एक काम करतो तो मेरी तरफ से तुम्हें मुकमल इजाज़त है वहाँ शादी करने की जहां तुम चाते हो यानि उस से शादी करने के लिए मुझे आपका एक काम करना होगा और हमने एक बार फिर समझने की कोशिश की हाँ बिल्कुल मैंने यही कहा तो मुझे बिना आपको सुने कबूल है आपका काम जैसा भी और जिस भी नुआयत का हुआ मैं करने को तैयार हूँ लेकिन फिलहाल मुझे ना रोके अभी मेरा जाना बहुत जरूरी है ओके कोई बात नहीं तुम जितना चाहे वक्त ले लो मैंने अपने काम के लिए जितना इंतजार अब तक किया है ये चोटा से इंतजार उसके मुकाबले में कुछ भी नहीं शेहनास की मुभेहिम हसी में नए नए पलते कुछ ख़दरनाक अजायम की पुरसरा जमक थी उसे इस हां के बाद बहुत कुछ सोचना बहुत कुछ टै करना और बहुत कुछ तर्टीब देना था इसलिए अरहम का वक्त लेना उसे गिरा नहीं गुजरा था साब कॉंस्टेबल अमीन की आवास पर मुनसब ने चौंक कर सर गोमाया पांच बज़े ड्यूटी आफ होने पर वो आफिस से निकल कर जीब की तरफ भड़ा तो कॉंस्टेबल धोड़ता हुआ पीछे आया बोलो अमीन, हैरियद बड़े साब की कॉल आ गई क्या जी सर, वो कह रहे थे कि कल सुभा अपने इधर के जच है न, एसन अल्ला साहब उनके साथ मदीन तक जाना है एक कबर कुशाई का मामला है कह रहे थे, दो कॉंस्टेबल भी साथ हूं, हम् सुभा सुभा मैं जल्दी आ जाओंगा मुनसिब ने मालूमात लेकर जीब स्टार्ट की और ढहलान से उतरते सड़क पर आया जीब का रूफ उतरते के साथ ही हमेशा की तरह उस चानिब था जहां सामने वसीला का घर दिखाई देता मुनसिब ने रुक कर मुस्कुरा कर हर रोज की तरह हिसाब किया दो माह होने वाले थे उसे मियांदम आये दोनों को एक दूसरे से मिले और बस चंद ही दिनों में उसकी बहन की शादी वाली आगरी मुलाकात हुए फिर मालूम नहीं उसके बार इतनी तावील ब्रेक क्यूं आ गई आफिस के इसके घर के इसकदर करीब होने के बावचूर वो कभी दिखाई तक न दी थी तैशुदा मुलाकात हमें रास नहीं आएं वसीला जी एक पर फिर कहीं इत्वाक से ही दिखाई दे जाए इसने अपने आप में बरवडाते मुस्कुरा कर कहा और जीब का रुख अपने घर की जानी मोड़ा वो चेहरा जिसे देखनी की खौईश अंदर ही अंदर आज से उमीद से कब इंतजार में ढल गई थी पता ही नहीं जला था मुमीना की कॉल आ रही थी हाँ जी मैडम मिल गई फोरसत मुनसिब ने मोबाइल कोट में ही रहने दिया और हैंट फ्री का एक सिरा दाइकान में लगा लिया घर पहुंच गए तुम नहीं बस कुछ देर में पहुंचा समझो तो अराम से कर लूँ दुबारा अरे नहीं मैं कमफर्टेबिल हूँ बस पांच मिन बागी हैं सुनोव क्या हाल हैं तुम सब के सब ठीक शुकर है रमशा से तो रुजाना बात हो जाती है तुम ही फ्री नहीं मिलते तो अब आ ही जाओ मिलना मिलाना घूमना फिरना सब कर लेंगे हाँ बस स्कूल की चुटियां तो चल रही हैं पर अनीज कुछ कंस्रुक्शन के काम में बिजी रहे अब फ्री हो गए हैं तो कह रहे थे हफ्ता दस दिन के लिए छोड़ाऊंगा तुम्हें हफ्ता दस दिन भी कम है पंदरा बीस दिन तो रहो चलो देखेंगे इन्शाला लेकिन अभी कुछ दिन है मैं बताऊंगी तुम्हें हाँ ओके और सुनो दादी के पास हो आया करो कभी का बात मैं उनसे फोन पर बात नहीं कर सकता उन्हें मेरा हाल हवाल दे आया करो हाँ मेरी एक पर मुलाकात हुई थी मेरी नंद के आँ हत्मे शरीफ था तो दादी से वही मुलाकात हुई थी तो मैं बहुत याद कर रही थी तुम खुद भी मिलने जा सकती हो खुश हो जाएंगी हो आना हाँ जल्द कोशिश करूंगी ओके शहीर को प्यार देना बाए ओके तुम भी अपना हयाल रखना बाए अरे अरे तुम किचन में क्या कर रही हो सलीमा कहा है मुझे बता दिया होता नुदरत की भुकलाई हुई सी आवाज है किचन से आ रही थी खुद ही समझ जाया करें मौमिन ने वजाए उटने के वेजारी से कहा किचन में वो खुसी हैं जिनने बेट से एक भी कदम नीचे ना रखने की हिदायत की गई है एक तो मुझे समझ नहीं आता वो औरतें क्या खलाय मखलूक होती हैं जो ऐसी खालत में भरा पुरा घर जाम देती हैं किसी को मददकार ना पाकर भोज भी खुद उठा लेती हैं पहाडू पर बक्रियां चरा आती हैं कों से पानी भर आती हैं माल मौईशू की हिद्मत करती हैं तौफीक एमन ने मज़े लेते भरपो कहका लगाया ऐसे ही दिल जले होते हैं बेटा जिनकी लंब लंबी तकरीरे बस एक निकाह के साइन से उनके मौप पे मार दी जाती हैं उन्होंने अराम अराम से अपना जुमला पुरा किया फालिश ने तौफीक एमद की दोनों टांगूं और एक बाजू को कंदे तक मतासिर किया था बात चीत वो अब आश्ता रोई से मुकमल कर लि दी तरहीम ने मामू को लौंच में बैठे देखा तो नुदरत मुमानी को आँकों ही आँकों में कुछ कहते अपने कमरे में चली गई रुदरत वहीं बैठ गई भाई अब चलने फिरने से तो मना मत करो हुदाना होस्ता बिमार नहीं है वो तुफीक एमर ने मुमिन का पे उने बुलाया है किसी काम से पहले उदर जाता हूँ फिर वहीं से निकल जाओंगा मुमिन अपना जरूरी समान उठाते बाहर निकल आया दिसंबर और आखिर की वो निस्पतन एक ज्यादा सर्ट सुबा थी तरहीम को हुशबरी सुनाए भी एक माह हो चुका था घर में उस जल्दी गुड नियूस का आना मुदरत के लिए घहरत अमे सुशी का बाइस था असलाम अलेकुम मौमिन भाई वो अपनी मिली जूली सोचों में दूसरे घर के लौँच में दाहिल हुआ तो सामना वसीला की पुर्जोश मुस्कुराहट से हुआ वालेकुम सलाम वा भाई आज तो सुभा सुभा किताब अल्ला है वो भी बशाशत से मुस्कुराया वसीला किताब हाथ में लिए जहल कदमी करके पढ़ाई कर रही थी जी भाईया अम्मी कहती है ने साल में अपनी वकालत का बकाईदा अगास कर दूँ आफकोस कर सकती हो बस अब और ना टाइम जाया करना अच्छा फुपो कहा है मैंने फिर निकलना है अम्मी तो अपनी कमरे में है असल में मुझे ही मश्वरा चाहिए था आपका पूछना था यहीं मियांदम में कोई वकील या जजज ऐसा मिल सकता है जिससे थोड़ी मदद ले सकूँ ओके मैं बदा करता हूँ मौमीन थोड़ी देर वसीला से उसकी पढ़ाई के मतलिक बातें करके बाहर निकलाया अपनी गाड़ी उसने गेट के बाहर खड़ी की थी वो बाहर आया तो अपनी गाड़ी के पीछे एक कार को मुंतजर पाया वो हैरत से देखता खोम कब सीखी वो पूश रहा था अवाज में गुस्सा भड़ता जा रहा था एला ने ह्यालों में माधा पीटा कुछ देर बाद यहां नहीं आ सकती थी जंगेस हान का नजूल भी अभी होना था सीख रही हूँ वसीला से वसीला तो अंदर है और भाई बहुत दिनों से सीख र सत्रा बस कुछ ही महीनों में तो चुप मुमिन ने उंगली अपने होंटू पे रखकर उसे हामोश रहने का इशारा किया फिलहाल अंदर जाओ और आएदा तुम्हें बिना किसी की सुपरविजन के कार चलाते ना देखूं जी एक जबरी साधितमंदी बामुश्किल अपन फर्स तसवर किया अभी अपना पूरा ध्यान बढ़ाई पर रखो शनाती कार्ट बनने की उमर आई नहीं और चली है कार चलाने समझीं वो इसे पूरी तरह जाड़ते हुए कार निकाल ले गया और वो अपनी लॉंग ड्राइविंग के ऐसे सत्यानास डॉप सीन पर सक्त भोचल दिल के साथ पोश तक चली गई हलाकू खान एलाको जंगेज सरा हलका सा लगा था प्लीस दश्रीफ रखिये तानिया ने हाथ से कुरसी की तरह इशारा किया ईसा हान की उमर 28-30 से जादा नहीं थी वो एक बड़ा लिखा बारोब और पोश हांदानी लग रहा था सा काली मूचें, लंबूतरा चेहरा, काले कदरे भड़े हुए बाल और घुसावर आंखें। तानिया ने खुद को एक निया के सुनने के लिए जहनी तोर पर अमादा किया। नाम है, वो उमर में मुझसे साथ साल चोटा है, यूनिवस्टी में पढ़ता है, मजजाचन भोच असपाती और बेसपरा है, जो तै कर ले जाता है बलक छपकते में पूरा करती आ जाए, बचपन से ही जित्ती है। इसकी बात माननी बगएर हमारे पास चारा नहीं होता, जहनी तोर पर ज्यादा समझदार भी नहीं कह सकते, बात इसे जरा मुस्किल सही समझाती है, हम, सही, इसा के जरा देर तौकफ करने पर तानिया ने मतानत से सर हिलाया, उसकी एक क्लास फैलो है परिशे गुल, मैंने अभी तक देखा नहीं, लेकिन सोहेब की बातों से इतने से अरसे में ऐसी घहरी संजीत की, फिर लड़की भी हर्गिस मतवज्जा नहीं, ओ, तानिया के मुसे बेहत्यार निकला, तो इसा ने चौक कर उसे देखा, फिर कुछ देर सोचा, जी, समझ में ना आने वाली बात तो यही है, कि कमिट्मेंट दो तरफा नहीं है, पर वजूद इस सब कुछ के, वो परीशे को अपनाने पर बाज़ित है, पिछले कुछ दिनों से उस पर घुटन के कुछ अजीब से दोरे पड़ रहे हैं, कहता है, परीशे के ना मिलने की बात वो तसवर में भी लाना नहीं चाता, हम्, तो आपकी फैमली को इतराज है इस मा पुरण ही परीशे के मुतलब तमाम मालूमात हासिल की और वाल्दा के साथ वकाइदा रिष्टा लेकर गया, क्योंकि सोहेब की तबियत तो हमें संभलने का मोका ही नहीं दे रही थी, मेरी अम्मा अलग परशान है, ओ, सही मैं समझ गए, फिर, जी बस जब वहां गए तो म ही ला दिया, तानिया ने एक खहरा सांस लेते, नजरे मेस पर जमाई, मैं बहुत मायूस होकर आपके पास आया हूँ, कुछ समझ नहीं आ रहा, इस मामले में क्या इंजाम होगा, क्या इस मसले का वाकरी कोई हल हो सकता है, कोई ऐसा हल जो जोहेब की लाइफ को पहले जैसा पेफिक्रा करते, इसा के हच्चारत में भाई के लिए मुहपत और धे सारी बेयकीनी नजर आती थी, क्या आपको लगता है सोहेब परिशे के असर की वज़ा उसका हुसन है, तानिया ने सवाल किया, जी, मुझे तो बाजाहिर और कोई वज़ा नजर नहीं आती, और तानिया ने कदरे दमाद से सर उठाया, आप अता रहे थे कि सोहेब को इंकार करना आपके लिए मुश्किल हो जाता है, और इसकी बात माने बिना कोई चारा नहीं होता, तो मुझे लगता है ऐसे बच्चे लाहासिल के माइने नहीं जानते, जिनने बच्पन से हर वो चीज महिया कर दी जाए, जिसकी उन्होंने ख्वाइश की, उन्हें हार, नाकामी, शिकस जैसे हकीक्तों को कबूल करना बहुत मुश्किल हो जाता है, आप शाहिद सही कह रही हैं, इसा के चेहरे की घहरी संजीत की जैसे तफक्र में बदलने लगी, लेकिन हम फिर भी कुछ नही मैं आपको सुहिब की आतात और अताओर के मुटलिक मजीद भी बताता हूँ, वाओ मुंसर, तुम्हारा शेहर तो बहुत प्यारा है, मौमीना घर की चट से मियांदम में शाम उतरते देख रही थी, हर जानिब सफेद बरफ थी और नीली पीली खौप दीदा रोशनिया, म मुमीना ने शहीर को भी उसके पास लिटा दिया था, रमशा ने किचन का काम संभाला हुआ था, मुनसिब भेन को लिए चट पर आ गया, अनीज ने अगले रोज वापिस चले जाना था, वो थाना के हाई स्कूल में अस्ताथ था, उसे अपनी ड्यूटी पर वाविस पहु पुर जोश और खुश थी, सुनो मुमीना, वो तुमसे रमशा के रिष्टे की बात की थी, मुनसिब ने चाय पीने के दुरान पूछा, हाँ, हयाल में तो हूँ, एक दो लोगों से कहा भी था, लेकिन दिल को नहीं लगा, बाकी फिकर ना करो, मुझे पूरा यकीन है, जनीस और मैं सफर में यही बात कर रहे थे, कि अब मुनसिब को भी अपना घर वसा लेना चाहिए, हाँ, लेकिन मेरे लिए रमशा पहले, फिर वो एक साल बड़ी है मुझ से, मेरे हैल से तो भावी पहले आनी चाहिए, वरना रिमशा चलीगी तो अकेले मेनेज करना मुश जा जाता, हम, मुनसिब ने ताइद के अंदास में सर हिलाया, अनीस को रोक लेती दो तीन रोज, वीकेंड पर आगे कलाम साइट से हो आते हैं, हाँ, रमशा ने भी इस से बहुत कहा है, लेकिन बोर्ड की क्लासी से, अकेडमी वाले बच्चों का ज्यादा प्रॉब्लम थ वो नहीं छोड रहे थे, बाकी तो हम जाएंगे ना वीकेंड पे, अरे हाँ, मुनसिब भस दिया, हफते के रोज निकल जाएंगे, एत्वार का दिन अराम से सेरिंग करो, हाँ, सही, चलो अंदर चलते हैं, यहाँ तो सच मुछ बड़ी ठंड है, इसे समझाओ रजवाना अपी, ऐसी हालत में क्या जिद लिये बैठी है, नुदरत ने नंद की हमायत हासिल करने की कोशिश की, तरहीं तो आते ही सोफे पर लेट गई थी, अब क्या जिद कर रही हो रीम, तुमें भी वैसे अराम नहीं है, रिजवाना ने तो बात सुनने से पहले ही उसे डांटना शुरू कर दिया, घोमने फिरने का ही तो कहा है, रीम ने मुबसोरा, जब से शादी हुई है, कहीं निकले हैं क्या, हफता भरी तो छुटी मिली थी बेचारे मौमिन को, और वो हफता तो वैसे भी मेमानों की नज़र हो गया, फिर ये नई हावर, अब शुरू शुरू में रिजवाना को पता था कि नुदरत के ना मानने के पीछे भी यही वज़ा है, हाँ पर अब तो तीन माह हो गए, आप ही कहती है, जोधे माह से सब ठीक हो जाता है, तो मौमिन को कोन मनाएगा, वो ही तो इंकार कर रहा है, कहता है ऐसी हालत में सफर अच्छा नहीं, बहाने ह इला चुपके से वसीला के कान में बुर बढ़ाई, इधा कहते हैं, रीम को बिस्तर पे क्यों सजा बिठाया है, नॉर्मल अंदाज में, सब कामों में हिस्सा लेने ने, तुम क्या बढ़बढ कर रही हो, रिजवाना ने घूर कर देखा, वो, मैं तो ये कह रही थी कि बस क कलाम तक हो आते हैं, एक ही दिन, इतना कहां सफर है, एला ने तरहीम की साइड ली, क्या कहती हैं आपी, नुद्रच जैसे नीम रजा मंद हुई, हाँ, बस कलाम तक जाने में तो कोई हर्श नहीं, जहन कुछ फरेश हो जाएगा इसका, ऐसी हालत में जहनी दबाव भी तो अच्छा नहीं, बाकी मौमिन को मैं समझा लेती हूँ, इसी संडे को हो आते हैं, बस एक दिन, एला ने मू भसोरा, मू अंधेरे उठाएंगे कि निकलो ताके शाम से पहले वापसी हो सके, वसीला क्या कहती है, नुद्रच ने वसीला की राए ली, अगर दो कारों में जान पटके कुछ हाथ नहीं आता, ओके, फिर मौमिन को मनाने का काम भी वसीला का, उसी की सुनता भी है और मानता भी, रुद्रच काईल हो गई, और यहां सब जानते थे, कि मौमिन को वसीला की समझदारी पर मुकमल भरोसा होता है, वाओ, मोसम क्या जबरदस हो गया है, रमश पा थी, मुनसिब सुबा दो घंटे की ड्यूटी देकर अभी वापिस आया था, दस बज़े तक उन्होंने खाने का कुछ बंदोबस किया, और अब मुनसिब की जीब में चार लोगों का मुक्तसर काफला कलाम रवाना हुआ था, मौमिना और रमशा शहिर को लिए पिछली के करीब खड़े थे, मौमिना और रमशा शहिर को उठाए, सड़क पार करके पानी के नजदीक जा चुकी थी, चश्मे का पानी भी ज्यादा तर तो जमा हुआ था, कहीं कहीं पतली धार की सूरत भेह भी रहा था, मुनसिब ने सफर की दकान उतारने के लिए धरमाज से च खुजरी तो मुनसिब की नजद ठहर से गई, पिछली कार के ड्राइविंग सीट पर उस सिबलाज शक को शुबा वसीला को देखा था, पीली बौडर वाली चादर सर पर किये, हलकी सी मुस्कराहट लिए, वो चेरा मुनसिब को भुरी तरा बेचैन कर गया था, दो माँ ब उसे इतना बेकल किया, कि जब रमशो और मेमोना उसे बुलाने आई, तो उसने उने ही वापिस बुला लिया, इसका अब किसी बात में दिल नहीं लग रहा था, आगे भरने की कशिश, अब शायद उसे कहीं रुकने पर अमादा नहीं कर सकती थी, क्या हुआ इतनी प्यारी जगा थी, रुके क्यों नहीं, मेमोना ने बुचा, यार आगे और भी बहुत सारी प्यारी जगाएं हैं, यहां मेरा मूड नहीं बना, मुनसिब ने मुतसर जवाब से जान चुड़ाई, कितनी देर है और, कलाम पहुँचने में, शायद घंटा भर, मेमोना को जवाब ही रमशा ने दिया, मुनसिब का दमा, कलाम में गर्टिश कर रहा था, नराय सावाद के एन के नारे से लगे उस हतरनाक और खुबसूरत होटल की वो तीसरी मंजिल थी, उन सबने दो कमरे बुक करवाए, एक सादा बेटरूम मौमिन और दरहीम के लिए, जबके दूसरा फैम को अलबता सापहर और शाम भी अच्छी तरह इस्तमाल करनी थी, उन्होंने फ्रेश होकर कपड़े तबदील किये, दोनों अम्मी और मुमानी को सोटा छोड़कर बाहर निकल आई, मौमिन और तरहीम के बाहर आने तक तीसरी मंजिल के खुले बरामदे और उन से दिखाई देते कलाम के हसीन मेनाजिर ही लुफ्ट अंदोज होने को बहुत थे, देड़ तक फोटोग्राफिक के शुगल में मसरूफ रहने के बाद, वो दोनों बरामदे में बीची कैनवूट की कुर्सियों पर आ बैठी, दर्याय सावाद का मसलसल शोड जैसे कलाम के सियाहत का ए पर जुगी, नीचे लकडी और रसियों के उस पुल को देख रही थी, जो इस किनारे से दूसरे किनारे तक जाने की बजाए, दर्या के बीचों बीच बने एक छोटे से खुशक कते तक जा रहा था, लगता है स्याहों की कशिश के लिए बनाया गया है, देखो वहाँ कोई कैफेटेरिया सा है न, चले, एला की आँखों में चमक थी, मज़ा तो आएगा, वसीला लबतबाय मुस्कुरा रही थी और कुछ सोच रही थी, तस्वीरें तो बहुत अच्छी बनेंगी, एला तरहीम को भी तस्वीरें दिखा कर सर्प्राइज देंगे, चले, वसीला की जमक थी आँखों में शोख सी जमक थी, ओ, एक मिनट, एला की नसरे नीचे पुल की तरफ थी, जबके हाथ उसने वसीला की कलाई की तरफ भढ़ाया, वो देखो, रंग में भंग डालने आ गए, ओ, नो, वसीला ने इससे भी जादा मुरा वूम बनाया, कैफेटेरिया से लड़कों का एक टियोला निकल कर फुल की तरफ भढ़ा था, इधर तो बहुत रशो गया, मैं तो भाई विलकुल अराम सकून के महल में जाना चाहती हूँ, हम, अभी कोई फाइदा नहीं, चलो फिलहार रीम आपी को कॉल मिलाते हैं, मौमिन भाया, अगर सो गए ना, तो शाम को तकरीबन 6 बजे, वो वसीला, तरहीम और एला को लिए कलाम की सेर को निकला था, तरही सावात के किनारे से होते, उन्ची नीची जगाओं पा फोटोग्राफी करते, जरा देर बजार की रोनक को देखते, वो तकरीबन 2 गंटे बार, रात का खाना पैक करवा के होट वापिस लोटे, तो तरहीम ने ना तो खुद खाना खाया, और ना ही उसे खाने दिया, अम्मी, फुपो और वसीला, एला ने कमरे में डिनर किया, और वो मुमिन को लिए अपने कमरे में आ गई थी, उसका दिल चाहा रहा था कि वो मुमिन के साथ एक बार अकेले कहीं निक तो उस मसूम का क्या कसूर, जिसकी भोग-भोग की धाया, एक मजबूर बाप कितने घंटू से बरदाश कर रहा है, मुमिन मुस्कुरा कर बोला, मुमिन बहुत कम कभी ऐसी अपनायत और कंसन का हिसार करता था, वो मुमिन के साथ अकेले निकलने के चकर में वाके बड़ी देर से भोगी थी, बड़ी हैरान हो रही हो, वो कुर्से से टेक लगाते इसी नरम लहजे में महातिब था, क्या मैं बाप बनकर नहीं सोच सकता, जी हाँ, वाके हैरत हो रही है, लेकिन इससे भी भड़कर हुशी हो रही है, मा तो हर हाल में बच्चों का हयाल रखती ही है, बाप केरिंग हो तो बहुत अनोखी सी खुशी मैसूस होती है, अच्छा, मुमिन ताज्जूप से हसा, भाई हमारे हाँ तो मा बाप दोनों को एक जैसा प्यार लटाते ही देखा है, मैं इस सिच्वेशन में कह रही हूँ जनाम, तरहीम के सफेद काल हुलाबी होने लगे, ये कैफियत तो सिफ मा अकेले जहलती है न, तो बाप का सिफ हसास करना भी उसकी हसास सब्यार को जाहर करता है, हमारे हाँ तो मेरे कलोतेपन की वज़ा से बच्चू की बड़ी कदर है, जी तभी तो नुदरत मामी ने हम तीनों बहनों को उलाच जैसी महब्बत दी है, अम मैंने जो उंगलियों पर दिनों का हिसाब रखती हूँ, तो बुरा मत मनाया करो, मेरे लिए इंतजार वाकी भोत कटन हो रहा है, अच्छा मुमिन हस पड़ा, दादी बनने के लिए उतावली हो रही है, वैसे फाइदा बहुत है तुमें, अराम से बच्चा उनकी कोद में डाल कर सोती रहोगी, हाँ न, तो और क्या, मुझे तो इतनी नीद आती है, मुझसे तो रात वाद को भी संभाला नहीं जाएगा, लाहो लावला कुवत, ये तो जरा पहले बच्चे का वक्त है, तुम आखिर करोगी क्या रीम, मौमिन ने बकाइदा कानों को छुआ और व जरा सो चुकी थी, लेकिन वसीला को पावचू देर तक लेटे रहने के भी नीन नहीं आई, तो किड़की से आती हलकी रोशनी देखकर वो उट पैटी, चुपके से एला को जगाने की कोशिश की, लेकिन उसने आँगों को जरा सा खोल कर वसीला को देखा, फिर होंट सुक लोड का नफी में सरहिलाते हुए करवट बदल गई, वसीला का अपना इरादा बाहर निकलने का बन चुका था, इसलिए चेंज करके चुपके से बाहर निकल आई, मौमिन और तरहीम शायद अराम कर रहे थे, उनका कमरा भी बन था, उनका होटल दर्याय सावात के एन कनार पर था, आस पास हसीन मनाजिर के वहतात होने के बाइस, होटल के चारों जानब भी खुले बरामदे थे, वसीला ने तिसरी मंजल से नीचे देखा, होटल के बाएं हाथ, तंग धहलाई, रस्ता दर्या के बीचूं बीच्स, बने इस चोटे से आईलेंड को जा रहा था, ज पुल के नीचे शौर मचाता शफाफ तर्याय सवाद था, पुल पर बौं रखते हुए वसीला का दिल तो धड़का, पर लब एक दिल्चस्प महम सर करने के हैल से मुस्कुरा उठे, उसका देहान मुकमल अपने पैरों और साइडों पर दिखाई देते तर्या की तरफ था सामने उसने ना सर उठा कर देखा ना उस जानी ध्यान दिया, चोंकी इस वक्त जब अपने पैरों से बिल्कुल दो फिट आगे एक ब्राउन चपल में कैद पैर दिखाई दिये, कोई मर्द एन उसके सामने खड़ा था, फोजी सबस्क रंग की शलवार कमीच से ओपर आती वसीला की निगा, चेहरे पर रुकी तो हैरत तो चंद हो गई, आप, यहां, मुंसिक के यहां कलाम में इस कदर करीब कहीं होने की बात, गुमान में भी कहीं ना थी, जी, आपको वहां से देखा, उसने हाथ से अपने पीचे इशारा किया, चेहरे पे हलकी सी नजर आ गई थी, बलकि एक बेहत पुर्शकून महोल में बिल्कुल अकेली उसके रूबरू थी, पीच ड्रेस और नीले रंग की शाल में वो कलाम की सहत बख्ष हसीन सुबा जैसे तरोताजा लग रही थी, आप कलाम कब आए, वो एक्तम हैरान थी, हम भी शाम में रमशा और मेरी बड़ी सिस्चो मौमीना, वो थाना से मिलने आई हुई थी, तो सोचा वीकेंड का फायदा उठाया जाए, ओ, अच्छा, सही किया, वसीला बिला वज़ा इधर उधर देखने लगी, मुनसिब से सामना होने का इतफाक उसके लिए भी बहुत उश आइन था लेकिन हुशी साहिर करने जैसा कोई रब्त अभी दर्म्यार में काईम नहीं हुआ था, साथवा इतफाक, हम्, इस दिन दर्या की चानिप देखते हुए बस सर इस बात में हिला दिया, आप सब यहां कब तक हैं, जी बस आज सेकिंड टाइम निकल जाएंगे, इसने फिर ज सर उठाया, ओ अच्छा, हमारा भी यही प्रोग्राम है, तो बीच का दिन यहीं कलाम में, जी इधर ही होंगे, अब इतने से टाइम में और कहां जा सकते हैं, गोडा, मुंसिव ने बेहास्ता कहा तो वसीला ने हैरत से उसे देखा, गोडा, कौन सी जगा है, पार्क है, यह करीब, बहुत पुरसकून और खुबसूरत मजाफाती जगा है, मैं भी बेहनों को वहीं ले जा रहा हूं, गलाम के रच्छ से बिलकुल हटकर है, काउन के खुबसूरत मनाजिर हैं, पार्क से गुजरता दर्याय सवाद, और एक तम गेर अबाद हामोश पुरसकून मुका अल्ला, आप कितनी अच्छी अकासी कर लेते हैं, वसीला बेहस्ता हस्ती, पुलिस वाले का ऐसा तखेल, वाकर हैल में नहीं आ सकता, लोग अभी तक पुलिस वालों से खाइफ हैं, मुनसिप का अंदास कुछ चानने वाला था, वसीला ने बीच में ही सर नफी में हिलाते ह हुए हसना शुरू कर दिया, वल्ला, ऐसा कुछ नहीं है, पुलिस वालों के मतालिक राए बिलकुल बदल चुकी है, बलके संजीत की से मुनसिप को देखा, असल में मुझे पुलिस वालों से कभी कोई शिकायत नहीं रही, क्योंके ना तो कभी वात्सा पड़ा, और ना ही नहीं क्यों, मेरी अम्मी पुलिस वालों से हाइफ बलके होफसदा रहती है, उनकी जवानी बच्पन से सुन सुन कर एक अमेज बन गया था, ओ, मुनसिप ने सर हिलाया, हो सकता है उनके साथ कोई नाशुगवार वाक्या पेश आया हूँ, जी, हो सकता है, आफ शायद आग थोड़ा डर गई थी, वहाँ ओपर हमारे रूम से, उसने वहाँ पुल्ट से उपर इशारा किया, लेकिन उपर उठी निगाहे, वहीं रुगी रह गई, ओपर वैलकोनी में एला खड़ी थी, देखे जाने पर उसने शोकी से हाथ हिला दिया था, वसीला अलबता भुरी त जीम गई, इतनी देर से वो मुनसिब से बिलावजा बोले चली जा रही थी, एला जाग गई है, मैं चलती हूँ, उसे हलका सा हाथ हिलाते हुए, वोरण वापसी की और मुनसिब उसे वापस जाते देखता रहा, सोने के लिए मियांदम क्या बुरा था, मुमिन के हाथ में नाश्टे के ट्रे थी और माथे पर बल पड़े थे, नुदरत और रुजवाना बीक वक्त जीम कर उट पैठी, और क्या मौमिन भाई, ये दोनों हवातीन अगर घर पर अराम कर लेती, तो हमें दो कारों में हवार न होना पड़ता, आपकी कार में रीम, एला और मैं आपक नुदरत ने जाए डालने के लिए धर्मास करीब किया, जाना कहा है वैसे दीम को ही हयाल आया, तुम सभी मिलकर तै करो कुछ, बस ज्यादा दूर ना हो, रोशनी की हतम होने से पहले वापसी करेंगे, ताकि वसीला को ड्राइविंग में कोई प्रॉब्लम ना हो, मौमिन अपना मुद्धा वासे अलफाज से बता दिया, मौमिन भाई, वो मेरी एक दोस बता रही थी, यहां कोई गोड़क पार्क है, दर्या के किनारे, गोड़क, मौमिन ने जहन पर जोर देते धुराया, मेरा एक कॉलिग भी शाहिज यही नाम ले रहा था, पूछू, उसे ता अलुमात हासिल की और मुस्कुराते हुए वसीला को देखा, कह रहा है, यहीं करीब ही है, दर्याय सावाद का बहुत खुबसूरत और किसी कदर हतरनाक व्यू, वाओ, एला ने बेहासा एकसाइटमेंट से दोनों हाथों को आपस में भांदा, मुझे जरूर देखना है यह हतरनाक व्यू, बता था, मुमीन ने नतने फुला कर ख़वी से देखा, हौरर के लफसर बच्चे ही सबसे ज़ादा उचलते हैं, और पेश आने पर सबसे पहले दोड़ें भी इन ही बच्चों की लगती है, तरहीम ने कहका लगा कर शोहर की ताकीत की, और एला की मुमीन भ भालती उटखडी हुई, वाओ वसीला, तुम्हारी दोस्ते जगा तो क्या हूब बताई है, नुद्रत मुमानी ने सताइशी नजों से वसीला को देखा, और वो बस हलका सा मुस्कुरा दी, दो चीज़ें ऐसी थी, जो गोड़क पार्क को मुल्क के शायद बाकी सब ही आम पार्कों से यकसर मुम्तास कर रही थी, वो यकीनन यही गोड़क पार्क की खुवी थी, पार्क के दाएं हाथ पर दर्याय सावाद जैसे एन सीने पर चड़ा चला आ रहा था, यूँ जैसे पार्क के अंदर जबरन घुज आया हो, एक तरफ वो चेटान से टक्रा रहा था और दूसी तरफ पार्क बना दिया गया था, यहां दर्याय सावाद चूंके चुड़ाई में कुछ सिमट गया था, तब ही इसकी गहराई भी ज़्यादा हो गई थी, और यही गहरा बन यहां की होफनाकी में अजीब से अजाफे का बाइस बन रहा था, पानी के ज़्याद एला ने उसकी कान में सरगोशी की, जोप रहो, सुना नहीं अम्मी क्या कह रही है, वसीला चटाईयां लेकर पार्क के आखरी किनारे की तरफ भड़ गई, वहां दूप भी अच्छी थी, खाने पीने का सामान उन्होंने रास्ते में ही लिया था, अम्मी और नुदत मुमा पानी को तो बस बैठने का टिकाना चाहिए था, बहुत देर तक सब वहीं बैठकर फुश्गपियां करते रहे, तहरीम ने पानी को करीब से देखने की हुआश की, तो मौमीन ही मा की हिदायत पर उसका हाथ पकड़का वहां तक चला गया, चलो आपी पार्क से निकल चलते वसीला ने एला की जिद देखते नर्मी से बात बनाई, हाँ, हयाल से, अम्मी की अजासत मिलते ही दोनों बाहर निकल आएं, और सकून से इस हुपसूरत से इलाके में दूर दूर तक कहीं भी कोई दिखाई नहीं दे रहा था, चलते चलते वो एक छोटे से पुल पर आ वसीला ने मुस्कुरा कर एला को देखा, आज तो मैं यहाँ ऐसी अनोकी वीडियोस बना कर जाओंगी, कि कलाम का ऐसा व्यू किसी डॉकुमेंटरी में भी किसी ने न देखा होगा, एला इस वक्त वाकी बच्चु की तरह उचल रही थी, सब मौमिन भाया से दूरी का असर है, लगता है मुझे ही मौमिन भाया बनना वड़ेगा, वसीला हस्ते हुए उसे उंगली उठाकर तंभिया कर रही थी, कोशिश भी ना करें उस मुच्चर जैसा बनने की, एला बहुत उस्से में उन्हें मुच्चर ही कहा करती थी, मुझे भी इस पहाड़ी रास्ते पर च वसीला कंदे उच्काकर उसके पीछे चल दी, खुली खुली धूब जिसम को सकून आवर हरारत बख्ष रही थी, वसीला ने नहायद अच्छे मूड में मुबाइल आन करके, खुद भी तस्वीरें बनाना शुरूंगी, एला ने एक दो बार सामने से रोक कर उसकी तस्वी हराब लगी रही थी, तुम भी बहुत अच्छी लग रही हो पागर, ये देखो, वसीला आगे भड़कर उसे इसकी तस्वीरें दिखाने लगी, हाँ यार, वो अपनी ही तस्वीर की ब्यूटी को नहारने लगी, तो वसीला ने हसकर सर हिला दिया, ए आपी, वो देखो न, वो तुम्हारे वर्दी वाले नहीं, एला ने एक चानिब इशारा किया तो वसीला चोंगी, नज़रों के ताकुप में वाके सामने से मुनसिप और रमशा चले आ रहे थे, वसीला को तुम्हारे खहने पर, एला को सरजनिश करने का मोका भी नहीं मिला, और वो दोनों इनक रहा था, वाकई बहुत अजीवत वाक है, मियांदम से एतनी दूर एक साथ एक ही जगा, लेकिन है, कमाल है, बहुत हुश्यूई आपको यहां देखकर, एला ने रमशा को बाजों में लप्टार रखा था, और कौन-कौन है साथ, सब हैं, अम्मी, मुमानी, तरहीम, मौमि भाईया, लेकिन उधर पार्क में, वसीला ने हाथ से इशारा किया, अच्छा, हम भी कुछ टेर पहले तक वहीं थे, लेकिन मेरा भाजा बहुत तंग कर रहा था, तो घूमने फिरने बाहर निकल आये, रमशा ने मजीद बताया, तो वसीला और एला दोनों को हैरत हुई, आपका भाजा, तो अभी कहा है, वो लोग जीप में है, मेरी सिस्टम मुमीना आई हुई है मिलने, आए न वसीला, आप लोगों को उनसे मिलवाओं, रमशा ने वसीला का हाथ थामा, मैं तो कहती हूँ सब पार्क में चलते हैं, सबसे मुलाकात हो जाएगी, विमोना आपी को भी बुला ले, एला ने रमशा की तागीद चाही, लेकिन वसीला ने बेहास्ता मुनसिप को देखा, अंदाज में कुछ ऐसी घवरहाट थी कि मुनसिप चौंक सा गया, वसीला कुछ कहना चाहती थी, मुनसिप ने बाकी दो की नजर बचा कर हलका सा आपरू, सवालिया अंदाज में उठाया, तो वसीला ने सर को नफी में हरकत दी, मुनसिप के लिए समझना आसान हो गया, वसीला नहीं चाहती थी कि वो लोग पार्क में जाकर बाकी सबसे मिले, हमारी जीप यहां से बहुत करीब हैं, आप लोग पहले मेमोना से आकर मिलने, फिर देखते हैं मुनसिप ने पहली बार महल होकर सला दी और रमशा ने भी सर हिला दिया, एला और वसीला चीप के नस्दीक आएं, तो मेमोना उन्हें देखकर बाहर निकल आई, इनसे मिलो मुमीना, मियांदम में हमारी पहली दोस्त, रमशा ने सलाम दवा के बाद मुस्कुराते हुए व वहीर, रमशा ने बात करते करते भाद्यों का अपनी गोद में ले लिया, बहुत क्यूट है माशाला, एला को बच्चे बहुत पसंद थे, वो बहत्यार शहीर की तरफ लपकी, अपी तो कुछ दिन यहीं है ना मुमीना, तो हमारी तरफ जरूर आईएगा, वसीला ने पड़ी, ये दो है, लेकिन इस दोस्ती को बारियों से अजाद ही रखें, ताकि जब दिल चाहे हम एक दूसरे से मिल लिया करें, ओके, तो फिर एक दो दिन में हम आपकी तरफ आ जाते हैं, रमशा ने बाजित, हुशी, उसकी दावत को कबूल कर लिया, रमशा आपका नम मोबाइल में इसी वक्त महफूस कर लिया, और अपना नमबर रमशा को नोट करवा दिया, वसीला हमोशी से खड़ी देखती रही, दूर मुनसिब नमबर्स के दबातले को बड़ी मैनी हिस मुस्कराहाट से देख रहा था, इन ही दो की बदोलत, दो फैमली आपस में एक न दाते चुपके से जेरलब कहा, जिसे सिर्फ वसीला ही सुन सकी थी, इस मर्दव वो भी हसी नहीं रोक पाई, अलबता मुनसिब की जाने देखा नहीं गया, एसी को सबसे जादा शोक हो रहा था जाने का, रस्वाना का परशान हाल चेहरा पुरी तरह उत्रा हुआ था, एला के हाथ में दो कार्टून फेस के कुशन दबे थे, जेरा खुशी और जजबात से तम तमा रहा था, पीचे आती वसीला के होंटू पर भी हसी थी, लेकिन इसकी खुशी एला की देवानगी से बहुत कम थी, याहू, इस से चीक कर हुशी का नारा लगाते, तरहीम के न किसे अभेट जेहन कहा, वो मधोशी से अपने लाए कुशन पर गिर गई, अम्मी सच बताएं, डॉक्टर ने यही कहा, वसीला के चेरे पे भी हुशी फूटी पड़ी थी, वाकिर ट्विन्स उससे निचला लग दांतों में दबाते शोखी से तरहीम को देखा, लेकिन उस हमसे तो खुशी ही संभाली नहीं जा रही थी, लेकिन आप लोगं को क्या हुआ, सब हैरियत है ना, हैरियत ही है, रहीम सखत बुरा मों बनाते हुए उटकर बैठ गई, मैं भी तुम दोनों जैसा खुश होना चाहती हूँ, लेकिन इन दोनों को देखो, जब से सुना है, ह तो डरा रखा है बेचारी को, अरे यूहीं, बस दिल घवरा रहा है सोचकर, दो बच्चों की जिमादारी का पोच उठा पाएगी, फिर डिलेवी और फिर ये बाकी बच्चे चार-पांच मां का अर्सा, अमी बोलने पर आईं तो अपने सारे हद्शात निकाल वाहिर किये इसमें घबरानी की क्या वात है, विछले दिनों हबार में देखा, सवाबी की हवतून के पांच बच्चे एक साथ, अरे बस भी करो, रिजवाना ने सख कभीदा हातिर होते, एला का मुम बंद करवाया, तुम्हें कभी कोई मामला संजीता लगा भी है, कसम लेले मुझे त तंसिया नुदरत की तरफ देखा, तो रीम और वसीला की भी हसी छूट गई, अंदर आते मुमिन की आंखें, अलबत्ता हैरत से पहलने लगी, वो तो अपने जुड़वां बच्चों की हबर सुनकर अंदर आ रहा था, और सास हैवा के मुझे ये कैसे फूल जड़ रहे थ अच्छा अच्छा भोलें फूपो, हैं या नी, रिजवाना ने कुछ ना समझते पहले मुमिन को देखा, पिर नुदरत की खेके पर अपनी बात पर गोर करते, खुद भी हस पड़ी, तोबा है मुमिन, इधर आओ, यहां बैठो, जी भाईया, आईए और बैठिये, लेकि और क्या वज़ा है इनकी परेशानी की, तुम्हें लगता है, यह तुम्हारी सुस्त नकम्मी बीवी संभाल पाई की दो दो बच्चों की से मेधारी, रिजवाना ने तरहीम को बैजारी से देखा, सुस्ती और नकम्मे पन के हताबाद पर तो खेर मेरी तरफ से हसुसी शा बलके मामूल से कुछ ज्यादा ही कमगो था, उसका ज्यादा बोलना उसकी अंदरूनी हुशी का गमास था, उन्होंने मुस्कुराती नजरों से नुद्रत की तरफ देखा, लेकिन भावी के छेहरे का तफक्कुर अस्वाना को चौंका गया, क्या बात है नुद्रत, तुम और नुद्रत उट खड़ी हुई, अल्ला पर भरोसा रखो, सब अच्छा होगा, इन्शाल्ला, इन्शाल्ला, नुद्रत ने मुस्कुरा कर तागीद की, गोल-गोल खुमती, चकरदार सड़क के हितमाम पर विलाहिरों मियांदम की छोटी से अबादी में दाखिल हो गया अताके अबादी को क्रोस करके निस्पतन पुर्सकून, छोटे रोड का इंतहाब करते हुए, इस वक्त वो सड़क कनारे खार से उतर कर मियांदम की उंची खरी भरी चोटियों को देख रहा था, मुस्कुराते लवों पर दबादबा जोश और आंकों में ना समझ आती चम कर दिया था, और मियांदम और हम हान के सफर का पहला पड़ा हो था, बाकी आएंदमा इंशाल्ला, अगर आपने यहां तक सुना है तो आई तिंक मैं एक लाइक और सब्सक्राइब तो डिजर्व करती हूँ, थेंक यू